मंगलवार को सागर जिले के गोपाल गंज थाना चेत्र अंतरगत राजगाट के पास हनोता गाउ में उस वक्त संसनी फैल गई जब करीब चार दिन से लापता एक चालीस वर्सी व्यक्ति का छत विछत सब बरामद हुआ बताया जा रहा है कि सागर के कोसवाली थाना चेत्र अंतरगत लाजपत पुराबाड में रहने वाले करीब 40 वर्सी जाकिर पिता जबार चार दिन पहले करीब 5-6 दोस्तों के साथ राजगाट के पास हनोता टपरिया गाउ में पिकनेक मनाने और मचली का सिकार करने गया परिजनों ने खोजबीन के बाद कोतवाली थाने में गुमसूदगी की शिकायत दर्ज कराई वहीं आज पिकनेक मनाने गए अन साथियों को जब परिजनों ने ढूला और उनसे पूछताच की तो पिकनेक मनाने गए वही साथी उस जगापर पहुँचे जहां बीते चार जिन पहले पिकनेक मनाने गए थे यहीं खेत के पास जाडियों में गुम हुए जाकर का सब बरामद हुआ हलाकि इस पूरे मामले में मरतक के परिजन हत्या की आसंका जता रहे हैं साथी परिजनों का कहना है कि मरतक जाकर एक मोटर साइकल बेंच कर अपने दोस्तों की साथ पिकनेक मनाने गया हुआ था जहां आज उसका सब बरामद हुआ है सब प्रतम द्रस्टेया क्या समझे है अब यह हमारे भाई है जाकर उनके छोटे भाई हैं रासिफ लोग चार-पांच जन लोग गए थे सिकार पे और एक गाड़ी बेंची पहले इन लोगों ने कबाड़ी में पलसर गाड़ी और उसके बाद पांच लोग जे इनके नाम ह है रिंकू, इककू और उनका क्या नाम है फाहीम, खली और एक और है कबाड़ी क्या नाम है रईस कबाड़ी यह लोग यह लोग उसको छोड़के उदर इदर भग जाए अब हम लोगों को कल पता लगा उनके पिता जी ने फोन लगाया जाकर के पापा ने फोन लगाया रासिफ जाकर का पता करो जड़ा जाकर है कहां उनका मैंने बाबू हमापास आये थे लेकिन आये थे वोई 24 देश 24 तारीक को तो इस दिन के बाद फिर हमने इनका पता करा कि इन लोगों के साथ में हैं उनके बाद फिर हमने इनके घर से उ कि आगे एक गाओं है तपरिया उसके अंदर राजगाट के डेम नहीं डेम के आगे है उदर में लिए सूचना कैसे मिली दिए इस उचना इन लोगों को लेकर गए थे जो लोग साथ में गए थे उन लोगों को लेकर गए थे अब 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 यह हासा है या फिर एक हत्या यह तो फिलाल पुलिस जाज और पोस्ट माटम रिपोर्ट आने के बाद ही पता चलेगा ब्यूरो रिपोर्ट सागर एक्सप्रेश नियूज